सो गाइज़ ये है हमारा इंडिया का प्लाज्मा बेस और गाइज़ ये है हमारा यूएसए का प्लाज्मा बेस। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करते हैं एक और न्यू ब्लॉग में। सो गाइज़ आज इस वीडियो में कंपैरिजन करने वाले इन दो महाबली यानी बेस का, जिसमें हमका एक इंडिया का प्लाज्मा बेस तो दूसरी तरफ है हमारा यूएसए का प्लाज्मा बेस। आज के इस वीडियो में फुल कंपैरिजन करेंगे, कौन सा बेस्ट रहेगा परफॉर्मेंस के मुकाबले में, क्या क्या प्राइस रेंज रहने वाली है दोनों की, कितना डिफरेंस रहेगा, कितने कितने वाट के स्पीकर हम इसके अंदर लगाए ताकि हमारा मुकाबला बराबरी वाला हो, और फाइनली हमारे डीजे का सबसे बेस्ट बेस कौन सा है, प्लाज्मा बेस फ्रॉम इंडिया या फिर हमारा यूएसए का प्लाज्मा बेस। सो गाइज चलिए वीडियो को फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं।
सो गाइस सबसे पहले बात करते हैं हमारे यूएसए के प्लाज्मा बेस की, क्योंकि इंडिया का आप यूज़ करते होंगे तो पता है, लेकिन सबसे पहले यूएसए का बेस हमको इस टाइप से देखने को मिल जाता है। इसके अंदर भी टोटल चार स्पीकर लोड किए गए हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स ये हमारा हॉर्न लोडेड बेस बोला जाता है, क्योंकि स्पीकर इसके अंदर साइड से लोड किए जाते हैं। इसके अंदर टोटल चार स्पीकर 21 इंच के और 2000 वाट आरएमएस पावर के लोड किए गए हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स इसके टोटल चार एयर पास भी देखने को मिल जाता है बिग हॉल के अंदर। यहाँ पर इसके ग्रिल देखने को मिल जाती है जहाँ पर इसके स्पीकर की फिटिंग की जाती है। ये है गाइस इसका फ्रंट पैनल। बात करते हैं इसके बैक पैनल की, तो यहाँ पर बैक पैनल देख सकते हो। ये गाइस हमारा एक्टिव बेस है, यानी एम्पलीफायर इसके अंदर इनबिल्ड है। इस बेस के अंदर डबल एम्पलीफायर यूज़ की गई है, यानी चैनल एक चैनल दो, प्लस यहाँ पर पावर केबल भी आपको डबल देखने को मिल जाती है, अलग अलग बेस यानी फोर ओम्स की वायरिंग के साथ में। इस बेस के स्पेसिफिकेशन की बात करें सो गाइस इसका मॉडल है क्रैकन। यहाँ पर आप बेस देख सकते हो, ये हमारा एक्टिव बेस है। पावर इसका 8000 वाट आरएमएस पावर मिल जाता है, क्योंकि इसके अंदर 21 इंच के दो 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 यानी टोटल चार स्पीकर यूज किए गए हैं। फ्रीक्वेंसी 25 से 90 हर्ट्ज तक मिल जाती है। एसपीएल इसका 145 डीबी का मिल जाता है। लेकिन गाइज हमारे इंडिया का ऐसा कोई बेस नहीं है जिसका एसपीएल 145 है। स्पीकर इसके अंदर 21 इंच के चार यूज किए गए हैं। बेस डिजाइन बंद पास बेस टाइप मिल जाता है। इसके अंदर एम्पलीफायर की बात करें सो गाइज इसके अंदर 8000 वाट आरएमएस पावर वाली एम्पलीफायर इसके अंदर इनबिल्ट की गई है। इसके क्रॉसओवर की बात करें तो इसके अंदर डीएसपी यूज़ की गई है, जो डिजिटल क्रॉसओवर है, साउंड की क्लियरिटी के लिए काफ़ी अच्छा है। क्लास डी की एम्पलीफायर मिल जाती है। इसके गाइज वेट की बात करें तो इसका वेट है वो फ्रेंड्स चार सौ साठ एल बी एस यानी दो सौ दस के जी का मिल जाता है। ये हमारा हॉर्न लोडेड बेस है। तो गाइज अब बात करते हैं हमारे इंडिया के बेस की। गाइज ये है हमारा इंडिया का प्लाज्मा बेस, जो वी टाइप यानी कर्व्ड बेस के अंदर हमें मिल जाता है। इसके अंदर भी टोटल चार स्पीकर लोड किए जाते हैं, जो हम अपनी इच्छा अनुसार यानी 18 इंच, 21 इंच, 1500 वाट या 2000 वाट के डला देते हैं।
ये बेस हमारा पैसिव बेस में रहता है, यानी इसके लिए एम्पलीफायर हमको अलग से लेनी पड़ती है। सो गाइज ये है हमारे दोनों बेस। अब बात करते हैं हमारे डीजे के लिए कौन सा बेटर है। सो गाइज यहाँ पर एक हमारा है पैसिव बेस, जबकि दूसरा हमारा Plazma bass है वो है एक्टिव बेस। तो यूएसए का जो एक्टिव बेस है वो पैसिव बेस के मुकाबले आपको अच्छा साउंड ही प्रोवाइड करेगा, लेकिन गाइज एक एक्टिव बेस की प्राइस के मुकाबले आप पैसिव बेस यानी इंडिया के Plazma bass लेना चाहोगे तो उसके आप 10 बेस यानी 5 पेयर है वो ले सकते हो। आप इंडिया के 5 पेयर लोगे यानी 10 बेस लोगे, उसके मुकाबले आपको यूएसए का सिर्फ एक बेस मिलेगा। तो यहाँ पर गाइज वो हमारा साउंड सबसे खतरनाक होगा, यानी हम अपने इंडिया के पैसिव बेस से काफ़ी तगड़ा डीजे बना सकते हैं।